राष्ट्रीय जनता दल के नेता और बिहार के डिप्टी सीएम शनिवार को अपनी सियासी जमीन तलाशने Ranchi पहुंचे। आरजेडी पुराने तेवर में फिर से लौटने की तैयारी कर रहा है। एयरपोर्ट पर जहां एक तरफ तेजस्वी ने मौजूदा सरकार की तारीफ की, वहीं बीजेपी पर जमकर भड़ास भी निकाली। हालांकि जब उनसे उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान पर आधारित स्थानीय नीति की बात की गई तो उन्होंने कहा कि उन्हें इस मामले में अधिक जानकारी नहीं है।
बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव शनिवार को भगवान बिरसा मुंडा की धरती Ranchi पहुंचे। एयरपोर्ट पर सैकड़ों की संख्या में राजद कार्यकर्ताओं ने तेजस्वी यादव का स्वागत किया। इस मौके पर उन्होंने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि बीजेपी पुराने बंगाल में अपना जनाधार खो चुकी है और उसकी हालत पूरी तरह से खराब है। उन्होंने उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित स्थानीय नीति के बारे में कहा कि उन्हें इस बारे में अधिक जानकारी नहीं है। तेजस्वी यादव उसके बाद मुख्यमंत्री hemant soren से मिलने उनके आवास भी गए।
पच्चीस को अमित शाह जो है बिहार भी आ रहे हैं, तो जब से उनकी सरकार गिरी है बिहार में, ये लगभग तीसरा दौरा होगा बिहार। आप लोगों को बता दें, जो ओल्ड बंगाल जो रहा है, यूनाइटेड बंगाल, जहां jharkhand, बंगाल, बिहार, उड़ीसा ये एक राज्य थे, बीजेपी को डर वहीं से लगता है। तो अभी जो फिलहाल में जो सर्वे भी हुआ है, तो उसमें भी जो सी वोटर्स का सर्वे हुआ, उसमें भी बीजेपी की हालत जो है खराब बताई गई। आपको इस बारे में जानकारी नहीं है और इसलिए हम यहाँ आए हैं कि यहाँ क्या चल रहा है जानकारी प्राप्त लेकर के ही कुछ बोल सकें।
तेजस्वी यादव ने कहा कि सभी विपक्षी दलों को गोलबंद कर एक साथ चुनाव लड़ना है। इस बारे में खासकर क्षेत्रीय दल जिस भी राज्य में मजबूत है उसकी मजबूती के साथ लड़ाई लड़ना है।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी का भी ये चाहत है और ये कोशिश है कि सारी विपक्षी दल जो है गोलबंद होकर के चुनाव लड़े। खास तौर पे जो रीजनल पार्टी है वो जिस भी क्षेत्र में, राज्यों में स्ट्रांग है, उनको जो है मजबूती के साथ लड़ाई लड़ता है।
तेजस्वी यादव के साथ राजद के राष्ट्रीय महासचिव और पूर्व मंत्री श्याम रजक भी jharkhand दौरे पर है। श्याम रजक ने एक भेंट में बीजेपी और प्रधानमंत्री पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि अडानी के हाथों एक बड़ी कंपनी बिक रही है जो देश की एक बड़ी कंटेनर कंपनी है। उसके साथ ही कई कंपनियां बिक गई और कुछ कंपनियां बिकने के कगार पर है।
यहाँ जो एक बड़ी कंपनी है जो प्राइवेट सेक्टर में है, कंटेनर ऑफ इंडिया, उसके दस हजार से ज्यादा कर्मचारी इंडियन कर्मचारी हैं, उसको बेचने की साजिश चल रही है। और बारह से चौदह तारीख के अंदर कंटेनर कंपनी ऑफ इंडिया को गौतम अडानी के हाथों में बेच दिया गया। यहाँ पोर्ट बेच दिए गए और यहाँ तक कि सारी चीजों संस्थाओं को बेच दिया गया। ऑस्ट्रेलिया में जब प्रधानमंत्री जाते हैं तो अपने साथ अडानी को ले जाते हैं। उससे भी बड़ी आश्चर्य की बात है कि देश का प्रधानमंत्री जब ओथ लेने जाता है तो गुजरात से जिस प्लेन में वो सवार होकर के आते हैं गौतम अडानी जी के साथ, ये क्या दर्शाते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी की तरह अडानी कंपनी अब इस देश में गुलाम लाने की काम कर रही है।
एयरपोर्ट पहुंचने पर राजद कार्यकर्ताओं ने तेजस्वी यादव का जोरदार ढंग से स्वागत किया। एयरपोर्ट से निकलने के बाद तेजस्वी यादव ने मुख्यमंत्री आवास पहुंच मुख्यमंत्री hemant soren से मुलाकात की। यहां इनकी मुख्यमंत्री से कई मुद्दों पर चर्चा भी हुई। Ranchi से news eleven Bharat के लिए अजय लाल की report।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News eleven Bharat, सच है तो दिखेगा।